नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि A F one fifty tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, A F one fifty tablet को कैसे लेना चाहिए और ए एफ टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि ए एफ टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ए एफ टैबलेट एक एंटीफंगल दवा है। ए एफ टैबलेट का उपयोग फंगल इन्फेक्शन और यीस्ट इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। ए एफ टैबलेट का उपयोग मुख्य रूप से महिलाओं की वजाइना में फंगल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। महिलाओं की वजाइना में फंगल इन्फेक्शन होने पर वजाइना में जलन होना, खुजली होना, दर्द होना, वजाइना के बाहर की त्वचा का लाल होना, वजाइना में सूजन होना और वजाइना से सफ़ेद रंग का डिस्चार्ज होना आदि लक्षण महिलाओं की वजाइना में फंगल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर ए एफ टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। फंगल इन्फेक्शन नाखूनों, मुंह और जांघों में भी हो सकता है। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ए एफ टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ए एफ टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट दर्द होना, सिर दर्द होना, भूख का कम होना, दस्त होना, उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना आदि side effects A F tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा ए एफ टैबलेट की वजह से कुछ परसेंट व्यक्तियों में जोड़ों में दर्द होना, हेयर फॉल होना, लिवर में सूजन होना और त्वचा पर रैशेज भी हो सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक ए एफ टैबलेट को लेने से लिवर डैमेज भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि ए एफ टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। ए एफ टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। महिलाओं की वजाइना में फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए doctor A F one fifty M G tablet को सप्ताह में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर ए एफ टैबलेट की डोज इससे अधिक हो सकती है। ए एफ टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग अलग हो सकती है, इसलिए आपको ए एफ टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि ए एफ टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर आपको किडनी या लिवर की कोई समस्या है तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि ए एफ टैबलेट किडनी और लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए ए एफ टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है, कि ए एफ टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को ए एफ टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ए एफ टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।